Welcome back. ये बहुत छोटा वीडियो होने वाला है, लेकिन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, और फोकस ये होगा कि हम Gaganyaan मिशन के सारे टेक्निकल डिटेल्स को काफ़ी अच्छे से समझ पाएँ और Gaganyaan मिशन को लेकर के हमसे जो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, whatever question that can be asked to us in the examination, we should feel confident about all those questions. So what is the trigger, हम आज क्यों कर रहे हैं? तो आज का दिन Gaganyaan मिशन के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट सा दिन है, क्योंकि आज हमारे प्राइम मिनिस्टर ने Gaganyaan मिशन के लिए जो चार एस्ट्रोनॉट हैं जो ऑलरेडी ट्रेनिंग के थ्रू गुजर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आज ही उनका सिलेक्शन हुआ है, ये एस्ट्रोनॉट ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं और ये ऑलरेडी बैंगलोर में Gaganyaan मिशन के लिए ह्यूमन स्पेस फ्लाइट के लिए ट्रेनिंग रिसीव कर रहे हैं। तो आज हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इन फोर एस्ट्रोनॉट्स का नाम रिवील किया, तो आज पूरा नेशन उनके नेम को जानता है और बहुत जल्दी ही Gaganyaan मिशन के आगे के जो एडवांस्ड स्टेप्स हैं वो हम लेने वाले हैं। और इस वीडियो में हम Gaganyaan मिशन की सारी टेक्निकल बारीकियों को समझने जा रहे हैं, जो कि हमारे लिए एक तो इस मिशन को समझने के लिए हेल्पफुल होगा और दूसरा कि सिविल सर्विस के प्रीलिम और मेंस में जो Gaganyaan मिशन को लेकर के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, आप उन क्वेश्चंस को लेकर के भी अपने आप को प्रिपेयर्ड पाएँगे। Let us start. So the latest development is this only that our Prime Minister has revealed the name. ऐसा नहीं कि फाइनलाइज किया है, he has revealed the name and name of four astronauts जो कि इस मिशन के लिए चुने गए हैं और ये ऑलरेडी ट्रेनिंग के थ्रू गुजर रहे हैं। They are undergoing training for this mission. Okay, mister Prashant Nair हैं, मिस्टर अंगद प्रताप हैं, मिस्टर अजीत कृष्णन हैं और मिस्टर शुभांशु शुक्ला हैं। ये चार लोग हैं जो कि Gaganyaan मिशन पे जाएँगे और ये इंडिया के लिए एक बहुत ही हिस्टोरिक मिशन है, क्योंकि इसके पहले भी इंडियन एस्ट्रोनॉट स्पेस में गए हैं, लेकिन वो इंडिया का मिशन नहीं था। उस मिशन में हमारे एस्ट्रोनॉट्स इस वजह से गए बिकॉज इसरो और रशियन स्पेस एजेंसी का कोलैबोरेशन था, जिसके थ्रू इंडियन एस्ट्रोनॉट स्पेस में गए। ये पहली बार इंडिया पूरी तरह से अपने प्रोजेक्ट और खुद से इस प्रोजेक्ट के एक एक कंपोनेंट को डेवलप करते हुए इंडिया अपने एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेज रहा है। और इस मिशन में हम कामयाब तो रहेंगे ही, और इस कामयाबी के बाद India will become the fourth nation in the world. There are only three nations जिन्होंने ऐसा पहले कर लिया है, जिनको ये एबिलिटी आज की डेट में है, वो हैं अमेरिका, रूस और China. So these are the three countries जिनके पास अपने प्रोजेक्ट से अपने एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजने की एबिलिटी है। Rest of the countries इन टोटल 21 कंट्रीज के एस्ट्रोनॉट स्पेस में गए हैं, लेकिन ये आइदर तो अमेरिकन मिशन के थ्रू या रशियन मिशन के थ्रू गए हैं। चाइना ने आज तक किसी भी और कंट्री के एस्ट्रोनॉट को स्पेस में नहीं भेजा है, लेकिन अमेरिका और रशिया, और रशिया आज से नहीं, सोवियत यूनियन के डेट से इंटरनेशनल कोलैबोरेशन के थ्रू दूसरे कंट्रीज के एस्ट्रोनॉट्स को भेज रहा है। लेकिन यही तीन कंट्रीज हैं जिनके पास मैंड स्पेस फ्लाइट की टेक्नोलॉजी है। Fourth country will become India. Let us see what this project is all about और इसकी टेक्निकलिटीज क्या हैं। प्रेजेंटेशन का एक हिस्सा हिंदी में भी है, सो uh, दैट कि आप में से जो लोग भी हिंदी में इस चीज़ को, इस इंफॉर्मेशन को देखना चाहते हैं एज माई नरेशन गोज, तो आप आराम से हिंदी में पढ़ सके, क्योंकि ये वीडियो भी मैंने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक Gaganyaan को एक्सप्लेन करने के लिए हिंदी और इंग्लिश को मिक्स करके ही बनाया है, तो प्रेजेंटेशन भी उसी अकॉर्डिंग है। सो, अब हम आते हैं इस मिशन के ऑब्जेक्टिव को लेकर के। तो मिशन का ऑब्जेक्टिव ये है कि आज की डेट में हम इस टेक्नोलॉजी को डिमॉन्स्ट्रेट करना चाहते हैं कि इंडिया के पास भी ये टेक्नोलॉजी है। तो Gaganyaan को एक प्रोडक्टिव मिशन की जगह पे हम एक technology demonstrator, technology, technological demonstrator mission के रूप में देखते हैं। और टेक्नोलॉजी हम क्या डिमॉन्स्ट्रेट करने जा रहे हैं कि हम अपने एस्ट्रोनॉट्स को लो अर्थ ऑर्बिट में भेज सकते हैं और एक छोटे ड्यूरेशन के लिए हमारे एस्ट्रोनॉट्स लो अर्थ ऑर्बिट में बने रहेंगे और वहां से बेसिकली अर्थ का ऑब्जर्वेशन और कुछ और स्पेस रिसर्च करके और फिर सेफली वापस अर्थ पे लाए जाएंगे। We are planning for 3 member crew, low earth orbit 400 kilometre and for 3 days, और उसके बाद सेफ रिटर्न टू अर्थ, जहां पे वो इंडियन ओशन में उनकी सेफ लैंडिंग कराई जाएगी, राइट। और सबसे बड़ी बात है कि मोस्टली हमने in house expertise Indian industry के कोलैबोरेशन से कंपोनेंट को डेवलप किया है और बहुत कुछ यहाँ पर हमने डोमेस्टिकली रिसर्च भी किया है और डेवलप भी किया है, which is a very very remarkable part of this mission. एक और जो ओवर, ओवर आर्चिंग थीम है इसरो के तमाम एम्बिशियस हाल के मिशंस को लेकर के, चाहे वो कई साल पहले मंगलयान रहा हो या चंद्रयान 2 और चंद्रयान 3 रहा हो, चंद्रयान 3 तो काफ़ी हिस्टोरिक था, या फिर आदित्य एल वन रहा हो, इन सारे मिशन में इंडिजिनस टेक्नोलॉजी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। ये सारे technology to a big extent they have been built and tested right within our country, और इसको लेकर के जो रिसर्च भी थे वो भी हमारे ही एकेडमिया में रिसर्च भी कैरी आउट किए गए हैं। So that is very very remarkable.
सो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट में अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें एक ह्यूमन रेटेड लॉन्च व्हीकल चाहिए, एक ऐसा लॉन्च व्हीकल जो ह्यूमंस के स्पेस फ्लाइट के लिए सेफ हो। अदरवाइज ये mission at its most fundamental level inadequate inadequacy face करेगा, राइट। सो इसके लिए हमने जीएसएलवी का मार्क थ्री, जिसको आज की डेट में हम कहते हैं लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री, उसको हमने मॉडिफाई किया है और उसको हमने human rated launch vehicle mark three build किया है। और वही human rated launch vehicle mark three जो इंडिया का सबसे पावरफुल लॉन्च व्हीकल है, वो इस स्पेस क्रू को लेकर के जाने वाला है, राइट। ये ऑलरेडी हमने डेवलप कर लिया है। सेकंड, जो हमारी क्रू जाएगी उस क्रू के लिए life support system for an earth like environment in the space, इसको हम कहते हैं क्रू मॉड्यूल। वो मॉड्यूल जहाँ पर हमारे क्रू होंगे और उस क्रू मॉड्यूल को हमने पूरी तरह से सेफ बनाया है कि हमारे क्रू को स्पेस में रहते हुए उन स्ट्रॉन्ग रेडिएशंस को ना फेस करना पड़े which can be very very injurious to human health. At the same time पूरी तरह से अर्थ वाले एनवायरनमेंट को क्रिएट करना, ये क्रू मॉड्यूल में हमने डेवलप किया है। क्रू मॉड्यूल की टेक्नोलॉजी भी हमने ऑलरेडी डेवलप कर ली है, टेस्ट कर ली है। देन इमरजेंसी एस्केप प्रोविजन, तो ये हमारा human rated launch vehicle mark three जो है उसमें इमरजेंसी एस्केप के लिए भी हमने इंतजाम कर रखे हैं, उसकी भी टेक्नोलॉजी इसमें इंक्लूडेड है, सो that कि अगर मिशन में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो there has to be a provision for emergency escape so that कि हमारा क्रू 100% सेफ रहे। ये टेक्नोलॉजी भी ऑलरेडी हमने बिल्ड कर ली, डेवलप कर ली और अब क्रू मैनेजमेंट हो रही है ऑलरेडी, ट्रेनिंग, रिकवरी और वापस आने के बाद उनका रिहैब। तो ये इस मिशन के कंपोनेंट हैं कि हम लो अर्थ ऑर्बिट में अपने एस्ट्रोनॉट्स को तीन दिनों के लिए 400 किलोमीटर वाली ऑल्टीट्यूड की ऑर्बिट में भेजेंगे। वहाँ पर वो बने रहेंगे, कुछ बेसिक रिसर्च करेंगे और फिर उनको सेफली हम इंडियन ओशन में वापस लेकर आएँगे। That is the mission all about. आगे चलते हैं और कुछ और टेक्निकलिटीज में जाने के पहले देखते हैं कि इसके लॉन्च को लेकर के क्या डेट्स अब हैं। तो ये प्रोजेक्ट सबसे पहले थोड़ा डिले चल रहा है। डिले के मेनली तीन रीजन हैं। सबसे पहला और बहुत बड़ा रीजन ये है कि सारी technology we decided to develop indigenously, बहुत मिनिमल एक्सटर्नल हमने सपोर्ट लिया है एंड ऑब्वियसली टाइम लगा, but we have developed that technology.
Second, Covid pandemic delayed everything, and third, there were a couple of very important high profile missions जिसकी वजह से भी इस मिशन को थोड़ा सा वेट करना पड़ा। इन हाई प्रोफाइल मिशंस की बात करें तो चंद्रयान 2, जिसके बाद चंद्रयान 3 जो हिस्टोरिक मिशन रहा, और हमारा आदित्य एल वन, ये दोनों ही अपनी अपनी कैटेगरी में इंडिया के लिए हिस्टोरिक रहे हैं। चंद्रयान 3 के साथ इंडिया ने पहली बार मून पे सॉफ्ट लैंडिंग करी और आदित्य एल वन के जरिए इंडिया पहली बार अपने प्रोब को भेज करके सन की स्टडी कर रहा है। इंडिया ने पहली बार लैग्रेंजियन पॉइंट में अपना कोई, अ, ऑब्जर्वेटरी एस्टेब्लिश किया है, so which is a big deal, जिसकी वजह से भी Gaganyaan को थोड़ा वेट करना पड़ा। तो ये तीन रीजन हैं जिसकी वजह से Gaganyaan को थोड़ा सा वेट करना पड़ा। तो यस, we agree कि Gaganyaan का project is slightly delayed. Originally हमने प्लान क्या किया था कि Gaganyaan प्रोजेक्ट को हम 2022-23 में लॉन्च कर देंगे, तो ऑब्वियसली थोड़ा सा डिले चल रहा है। और first trial, full fledged trial, जिसमें हम क्रू को नहीं भेज रहे, लेकिन क्रू के बदले हम ह्यूमनॉइड रोबोट को भेज रहे हैं। तो ये वाली ट्रायल जो है वो 2023 के लेट में प्लान थी, जो थोड़ा सा डिले हुआ। अब वो 2024 में वो होने जा रहा है। And we are very positive कि 2024 के ही लेटर पार्ट में हम अपने क्रू को भी स्पेस में भेजेंगे। सो, आज की न्यूज़ जो मैं देख रहा था तो 2024 के क्वार्टर टू में, right, that is before the middle part of 2022। So quarter two कब शुरू होता है? तो क्वार्टर टू शुरू होता है जुलाई, अगस्त और सितंबर को हम क्वार्टर टू कहते हैं। तो क्वार्टर टू में हमारा Gaganyaan mission most likely launch हो जाएगा। जिस तरह से अभी हम चीजों को बिल्ड कर रहे हैं तो it looks like कि हम क्वार्टर टू में we will be ready to launch. उसके पहले ऑब्वियसली हमारा ट्रायल लॉन्च हो जाएगा ह्यूमनॉइड रोबोट के साथ, जिसको हम व्योम मित्र का नाम हमने दिया है, राइट। एंड <clears throat> फिर व्योम मित्र की बात हो गई और उसके बाद जो है फाइनल लॉन्च भी होगा। नाउ अब हम आ गए इसके लॉन्चर पे। Launcher, like I had told you कि launcher is human rated launch vehicle mark 3, right. तो ये जो human rated launch vehicle mark 3 है, तो ये यहाँ तक जो है हमारा human rated launch vehicle mark 3, ये कुछ और नहीं, ये G S L V mark 3 है।
लेकिन ये ह्यूमन रेटेड का मतलब ये है कि ये वाले पार्ट में there will be an orbital module, और यहाँ पे जो टॉप पे एक छोटा सा रॉकेट आपको दिख रहा है, ये टॉप वाला रॉकेट जो है वो क्रू एस्केप सिस्टम है। So it is basically rocket upon rocket. This is a mini rocket. If there is anything that goes wrong with the core launch vehicle mark 3, कुछ भी गड़बड़ होती है तो ये जो हमारा ऑर्बिटल मॉड्यूल है, इस ऑर्बिटल मॉड्यूल के साथ ये हमारा क्रू एस्केप सिस्टम निकल जाएगा। इन अदर वर्ड्स, इस रॉकेट के साथ चाहे जो भी हो, ऑल्दो कुछ भी नहीं होगा, बट इस रॉकेट के साथ चाहे जो भी हो, हमारा जो क्रू है वो एस्केप कर सकता है। ये क्रू एस्केप सिस्टम जो है, it is nothing but a small rocket that can take away and that will take away the orbital module. और ऑर्बिटल मॉड्यूल का ही एक पार्ट है क्रू मॉड्यूल, जिसमें हमारे क्रू होंगे। अंडरस्टूड? तो इसको हम कहते हैं लॉन्च व्हीकल मार्क 3। और इसमें जो लगा हुआ है क्रायोजेनिक इंजन, वो पूरी तरह से इंडिया में डेवलप्ड क्रायोजेनिक इंजन है और ये आज तक का इंडिया में डेवलप्ड सबसे पावरफुल क्रायोजेनिक इंजन है। So in so many ways this launch vehicle itself, ये इंडिया का एक लैंडमार्क लॉन्च व्हीकल है, लैंडमार्क, क्योंकि इसमें इंडिजिनसली डेवलप्ड क्रायोजेनिक इंजन है। साथ ही साथ इसको हमने ह्यूमन रेटेड बनाया, और ह्यूमन रेटेड ही नहीं बनाया बल्कि इसमें हमने क्रू एस्केप सिस्टम भी इंस्टॉल किया। So that ways this vehicle is fully ready to take our space astronauts. Okay, अब हम आते हैं, ये तो लॉन्चर का ही इंग्लिश वाला वर्जन है। ये है हमारा ऑर्बिटल मॉड्यूल। ऑर्बिटल मॉड्यूल के दो पार्ट होने वाले हैं। पहला पार्ट जो क्रू मॉड्यूल है, जहां पर हमारे एस्ट्रोनॉट्स होंगे, और जो दूसरा पार्ट है उसको हम कहते हैं सर्विस मॉड्यूल, जहां पर पावर सिस्टम होगा, जहां पे कम्युनिकेशन सिस्टम का बेस होगा, बहुत कुछ होगा जिससे कि ये पूरा का पूरा सिस्टम ऑर्बिट में बना रहे, right. So service module and crew module. Crew module is totally optimized for human existence in the space. Service module के साथ ऐसी कोई कंपल्सन नहीं है। Let us see further. So orbital module, two components, crew module and service module. What is crew module? It is habitable. मतलब यहां पर इंसान रह सकते हैं। Earth like environment, same pressure, same air composition, everything. Double walled construction, like pressurized inner and unpressurized outer with thermal protection system. It has human-centric products, it has life support system, it has avionics and deceleration system, क्योंकि उसको वापस भी आना है तो बेसिक एवियोनिक तो इसके पास भी होनी चाहिए। And it is designed for safe re-entry also. सिर्फ स्पेस में नहीं बने, बने रहना है, but you have to come back to the atmosphere also. और फिर आता है क्या?
दूसरा part service module, it is unpressurised, it support, it is the support unit. और ये करता क्या है? It has thermal system, it has propulsion system, it has power system, it has the major part of the avionic system and different deployment mechanisms. So अब समझ में आ गया कि हमारा लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री जो हमने यहाँ पर देखा, ये, ये जो हमारा लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री है, यहाँ तक तो रॉकेट है, ये ऑर्बिटल मॉड्यूल है। ऑर्बिटल मॉड्यूल के दो पार्ट, क्रू मॉड्यूल और सर्विस मॉड्यूल। क्रू मॉड्यूल में हमारे क्रू रहेंगे जो पूरी तरह से अर्थ लाइक सेफ एनवायरनमेंट है और ये वापस आने के लिए भी पूरी तरह से इक्विप्ड है। Now let us move further and other countries with this capability, like I said, USSR, then USA and China. These are the only three countries with this capability at this point in time of history, and the next country will be India. But you have to bear very clearly in mind कि although India is going to be fourth such country to send its astronaut in the space using its entire, entirely its own technology, लेकिन अगर ऐसे हम बात करें कि वर्ल्ड की कितनी कंट्रीज के एस्ट्रोनॉट अभी तक स्पेस में जा चुके हैं, तो the right answer will be 21। Okay, now Bangalore में क्रू की ट्रेनिंग हो रही है। This is the crew training centre, this is called astronaut training facility, it is established in Bengaluru and this includes everything, classroom training, तो एस्ट्रोनॉट क्लासरूम ट्रेनिंग के थ्रू भी गुजर रहे हैं, physical fitness training, simulator training and flight suit training. So ये सारी ट्रेनिंग हमारे एस्ट्रोनॉट्स की चल रही है, जिनका नाम आज हमारे प्राइम मिनिस्टर ने रिवील किया। इंपॉर्टेंस क्या है इसका? सो, सबसे पहली तो बात है कि साइंटिफिकली हम अपनी पूरी की पूरी स्पेस टेक्नोलॉजी को एक नेक्स्ट लेवल पे जा रहे हैं, तो साइंटिफिक एडवांसमेंट तो डेफिनेटली है जो इसरो के लिए बहुत हिस्टोरिक एडवांसमेंट होगी। सेकंड, इकोनॉमिक बूस्ट भी, क्योंकि बहुत सारे इसके कंपोनेंट डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज से हमने सोर्स किए हैं, तो उसके through we can see economic boost and it is expected कि 15,000 new jobs will be created just because of this project. हमारे कंट्री में फिर इंडस्ट्रियल ग्रोथ भी होता है। एक बार आपके एस्ट्रोनॉट्स स्पेस चले जाएँ, you can imagine how much fascinated our youth will be, like people like you, in the field of space, और ये बहुत जरूरी होता है। एंड फाइनली सोसाइटल बेनिफिट्स, बहुत तरह की स्पिन ऑफ टेक्नोलॉजी आज और फ्यूचर में भी डेवलप होंगी। And last but not the least, ये हमारे तरह तरह के ग्लोबल कोलैबोरेशन के भी एवेन्यूज को ओपन करेगा। एज सच इसरो को वर्ल्ड के तमाम डेवलप्ड स्पेस एजेंसीज बहुत ही सीरियसली और बहुत ही मैच्योर स्पेस एजेंसी के रूप में लेते हैं। ये हमारे इसरो के स्टैचर को और भी बड़ा करेगा। So in this short video, this much we had to know about Gaganyaan. Now let the examiner ask any question to you on Gaganyaan and you will be totally comfortable handling the question. By the time you face the main examination, Gaganyaan तब तक लॉन्च हो गया रहेगा, कुछ और डायमेंशंस जुड़ जाएँगे, उस समय फिर एक अपडेट वीडियो बना लेंगे सो that कि मेंस में भी अगर कुछ और क्वेश्चन आने वाले होंगे उसको भी हम आराम से कवर कर सकें। So I hope you found this video insightful and helpful. Till we meet again, goodbye and good luck to all of you. Thank you so much for being with this channel.